तो दोस्तों Moto G64 और narzo 70 Turbo के अगर speed test की बात करें तो यहाँ पर मुझे कई सारे चौंकाने वाले रिजल्ट्स मिले हैं। जैसे कि सबसे पहले अगर specifications की बात करें तो Moto G64 में आपको मिलता है Dimensity का seven zero two five processor, Narzo 70 Turbo में आपको मिलता है Dimensity का seven three double zero processor। तो ये ऐसा लगता है कि 70 Turbo पूरी तरह से G64 को बीट कर पाएगा, लेकिन ऐसा नहीं है। जैसे कि शुरुआत करते हैं दोनों ही डिवाइसेस के रीस्टार्ट टेस्ट से। तो यहाँ पर दोनों ही डिवाइसेस को कर दिया है रिबूट, और जब तक दोनों ही डिवाइसेस रिबूट होते हैं मैं आपको बता दूं कि narzo 70 Turbo का यहाँ यूज किया गया है सिक्स जी बी रैम वाला वेरिएंट, जबकि Moto G64 में आपको मिलती है एट जी बी की रैम। अब यहाँ पर पहला ही रिजल्ट आप देख सकते हो, Moto G64 पहले रिस्टार्ट हुआ as compare to Narzo 70 Turbo। आगे आपको और भी चौंकाने वाले रिजल्ट्स मिलेंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं दोनों ही डिवाइसेस के AnTuTu Benchmark scores के बारे में। तो AnTuTu Benchmark scores के मामले में narzo 70 Turbo पूरी तरह से G64 को बीट करता है। सीपीयू स्कोर्स की बात करें तो G64 का है एक लाख छियासठ हज़ार के आसपास, जबकि 70 Turbo का है दो लाख उन्नीस हज़ार। बहुत बड़ा डिफरेंस यहाँ पर देखने को मिलता है। इसके बाद अगर जीपीयू स्कोर्स की बात करें तो Moto G64 का स्कोर है निन्यानवे हज़ार, यानी कि लगभग एक लाख के आसपास। वहीं narzo 70 Turbo का जीपीयू स्कोर यानी कि Gaming स्कोर है एक लाख छिहत्तर हज़ार। दोनों ही डिवाइसेस पर AnTuTu Benchmark 3D का लाइट वर्जन सपोर्ट करता है और Gaming में यहाँ बहुत बड़ा डिफरेंस है। मेमोरी स्कोर्स की बात करें तो एक लाख के आसपास है Moto G64 का, जबकि डेढ़ लाख के आसपास आता है narzo 70 Turbo का। और डिवाइस की रीड एंड राइट स्पीड भी narzo 70 Turbo की ज़्यादा है as compare to Moto G64। अब AnTuTu Benchmark scores में तो narzo 70 Turbo पूरी तरह से Moto G64 को बीट करता है। प्रैक्टिकली देखते हैं इन एप्लीकेशंस को लॉन्च करके कि कौन सा डिवाइस बेहतर है। तो मैसेज का एप्लीकेशन G64 पर पहले लोड हुआ और गूगल क्रोम दोनों पर लगभग सेम टाइम पर लोड होता है। आगे बढ़ते हैं कैमरे की तरफ, तो कैमरे का एप्लीकेशन भी यहाँ पर दोनों पर ही लगभग सेम टाइम पर लोड होता है। कैंडी क्रश एक छोटा सा गेम है, देखते हैं ये पहले किस पर लोड होता है। तो Moto G64 पर यह पहले लोड हुआ as compare to Narzo 70 Turbo। ये एक थोड़ा सा हैवी गेम है कैंडी क्रश के कंपैरिजन में, देखते हैं ये पहले किस पर लोड होता है। अगर यहाँ पर क्विक रेस्पॉन्स टाइम की बात करें तो वह भी narzo 70 Turbo का बेहतर है और गेम भी पहले narzo 70 Turbo पर लोड हुआ Moto G64 के कंपैरिजन में। ये थोड़ा सा और हैवी गेम ट्राई करते हैं, देखते हैं ये पहले किस पर लोड होता है। तो यहाँ पर quick response time Moto G64 का बेहतर रहा, लेकिन गेम पहले narzo 70 Turbo पर लोड हुआ। अब तक के इन टेस्ट से एक चीज़ तो क्लियर होती है कि बेसिक से टास्क जब आप करते हो तो G64 ये बेहतर स्मूथ यूआई होने की वजह से आपको बेहतर परफॉर्मेंस दे देता है और 70 Turbo इन कंडीशंस में नॉर्मल टास्क में पीछे रह जाता है G64 से, एक अच्छा हार्डवेयर होने के बावजूद भी, क्योंकि यूआई उतना ज़्यादा स्मूथ नहीं है। जबकि आप थोड़े से हैवी टास्क करते हो तो क्योंकि आपको हार्डवेयर 70 Turbo में बेहतर मिलता है तो वहाँ पर आपको परफॉर्मेंस भी बेहतर देखने को मिलेगी। आगे बढ़ते हैं दोनों ही डिवाइसेस की Gaming परफॉर्मेंस की ओर। Gaming परफॉर्मेंस की बात करें तो पहले बात करते हैं Moto G64 की। तो यहाँ पर पहले मैंने ये गेम medium Graphics settings पर रन किया और किसी तरह का कोई इशू देखने को नहीं मिला।
गेम प्ले काफ़ी अच्छा था, आइडिया आप यहाँ से ले ही सकते हो, कोई लैग नहीं, कोई इशू नहीं और medium Graphics तक के गेम्स आप अपने moto G64 पर बड़े आराम से रन कर सकते हो। फिर मैंने GTA Vice City का डेफिनेटिव एडिशन मैक्सिमम रिजोल्यूशन पर ट्राई किया और भाई Moto G64 पर ये अनप्लेबल है। बहुत ज़्यादा इशू, बहुत ज़्यादा लैग देखने को मिलते हैं, बहुत ज़्यादा ग्लिच देखने को मिलते हैं। कहने का मतलब High Graphics की गेम्स आप अपने Moto G64 पर रन नहीं कर सकते। हालांकि GTA Vice City की डेफिनेटिव एडिशन को डिफ़ॉल्ट ग्राफिक्स सेटिंग्स पर आप कुछ लैग के साथ Moto G64 पर रन कर सकते हो। बात करें narzo 70 Turbo की, तो जब मैंने डिफ़ॉल्ट ग्राफिक्स सेटिंग्स पर GTA Vice City का डेफिनेटिव एडिशन रन किया, प्ले किया, तो भाई गेम काफ़ी स्मूथ रहा। हल्का बहुत माइनर लैग देखने को मिलता है बट कोई खास इशू देखने को नहीं मिलते। कहने का मतलब अभी जो आप गेम देख रहे हो वो डिफ़ॉल्ट ग्राफिक्स सेटिंग्स पर ही है और गेम प्ले काफ़ी अच्छा है, यहाँ से आप एक्सपीरियंस भी कर सकते हो। कहने का मतलब 70 Turbo के सिक्स जी बी रैम वाले वेरिएंट पर भी आप medium Graphics तक के गेम्स बड़े आराम से रन कर सकते हो। लेकिन जब मैंने ये गेम मैक्सिमम रिजोल्यूशन पर प्ले किया तब वहाँ पर इशू देखने को मिले। हालांकि अगर इसे Moto G64 से कंपेयर करें तो उस कंडीशन में बहुत स्मूथ परफॉर्मेंस देखने को मिलती है और High Graphics तक के गेम्स भी आप या तो कुछ लैग के साथ या फिर कुछ गेम्स में हो सकता है High Graphics पर आपको कुछ इशू भी देखने को ना मिले। तो 70 Turbo Gaming के लिए वाकई काफ़ी अच्छा डिवाइस है और GTA Vice City का डेफिनेटिव एडिशन भी आप मैक्सिमम रिजोल्यूशन पर माइनर लैग के साथ रन कर सकते हो। अब बात कर लेते हैं Multitasking परफॉर्मेंस की। तो जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हो छः या सात एप्लीकेशन केवल दोनों ही डिवाइसेस के बैकग्राउंड पर रन हो रहे हैं। पहला एप्लीकेशन डायलर दोनों ही डिवाइसेस के बैकग्राउंड पर बना हुआ है। Second application message G64 के बैकग्राउंड पर बना हुआ है, जबकि 70 Turbo के बैकग्राउंड से क्लोज हो चुका है। क्रोम जैसा एक छोटा सा एप्लीकेशन भी 70 Turbo के बैकग्राउंड से क्लोज हो चुका है और कोई भी बहुत ज़्यादा हैवी एप्लीकेशन इस समय दोनों डिवाइसेस के बैकग्राउंड पर नहीं है। और एक चीज़ जो मैं वीडियो की शुरुआत में ही बता चुका हूँ कि 70 Turbo का यहाँ यूज किया गया है सिक्स जी बी रैम वाला वेरिएंट, G64 में आपको मिलती है एट जी बी की रैम। अब यहाँ पर आप ये Multitasking की परफॉर्मेंस देखोगे तो बहुत ही बेकार परफॉर्मेंस आपको सिक्स जी बी रैम वाले वेरिएंट पर मिलती है narzo 70 Turbo पर, क्योंकि बहुत बेसिक बेसिक से एप्लीकेशंस यहाँ पर बैकग्राउंड पर रन हो रहे हैं और सारे के सारे एप्लीकेशंस Moto G64 के बैकग्राउंड पर तो बने हुए हैं, जबकि 70 Turbo के बैकग्राउंड से सारे एप्लीकेशंस क्लोज हो चुके हैं। तो Gaming के लिए नो डाउट 70 Turbo एक परफेक्ट डिवाइस है, G64 से बहुत बेहतर है। बट आप बिल्कुल बेसिक से टास्क करते हो या फिर Multitasking भी करते हो तो उस कंडीशन में सॉफ्टवेयर अच्छा ना होने की वजह से, यूआई अच्छा ना होने की वजह से 70 Turbo आपको उतनी बेहतर परफॉर्मेंस नहीं दे पाएगा जितनी Moto G64 दे देगा। तो फिर मिलेंगे ऐसी किसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, आपका दिन शुभ हो।